श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। साथ ही दर्शकों, 9 जून तिथि शुक्रवार, दिन शुक्रवार पड़ रहा है। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। ऐसे में दर्शकों, इस शुक्रवार केवल मुंह में रख लेना चार धनिए के दाने, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा, रोडपति भी बनेगा करोड़पति। दोस्तों, आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बड़ा ही कारगरी होने वाला है। साथ ही दोस्तों, शुक्रवार का ये जो उपाय है वास्तव में बड़ा ही कारगरी है। इस शुक्रवार इस उपाय को करने से आपके जीवन की तमाम गरीबी, तमाम निर्धनता, तमाम कंगाली हमेशा हमेशा के लिए मिट जाएगी। साथ ही दोस्तों, इस शुक्रवार को इस उपाय को करने से आपके तमाम कार्य बनने लगेंगे, बिगड़े कार्य बनने लगेंगे। किसी कार्य में बाधा आ रही है तो इस उपाय को कीजिएगा। साथ ही इस शुक्रवार अगर इस कार्य को कर कर आप घर से बाहर जाएंगे, घर से किसी भी कार्य को करने के लिए निकलेंगे तो उस कार्य में आप लोगों को शत प्रतिशत लाभ की प्राप्ति होगी। ऐसे में दोस्तों, इस उपाय को आप सभी को करना है, पूरे विश्वास के साथ करना है। किस प्रकार से, किस तरह से करना है, वह संपूर्ण जानकारी इस केवल छोटी सी वीडियो में, तीन मिनट की वीडियो में आप लोगों को संपूर्ण जानकारी देंगे। साथ ही दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान कहा जाता है कि हमेशा घातक होता है। आधा अधूरा ज्ञान ऐसे घातक होता है कि उससे किसी भी प्रकार का लाभ हमें नहीं मिल पाता है। इसी प्रकार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिएगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब करने से हमारा मनोबल बढ़ता है। साथ ही दोस्तों, हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि और लोगों को भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके। शुक्रवार का दिन है, माता लक्ष्मी का दिन है, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद उन्हें भी प्राप्त हो सके। तो ऐसे में दोस्तों, इस उपाय को आप लोगों को केवल शुक्रवार को ही करना है। केवल शुक्रवार के दिन चार धनिया के दाने मुंह में रख लेना, रोडपति भी बनेगा करोड़पति। दोस्तों, शुक्रवार के जो उपाय होते हैं ये माता लक्ष्मी को समर्पित होते हैं। शुक्रवार के दिन तमाम कार्य, तमाम उपाय, तमाम विशेष उपाय करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों, इस शुक्रवार कहा जाता है, इस शुक्रवार नहीं दोस्तों, कहा जाता है कि शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को धनिया का काफ़ी विशेष महत्व होता है। कहा जाता है कि धनिये से जुड़े उपाय करने से माता लक्ष्मी को प्रसन्न किया जा सकता है। साथ ही कहा जाता है कि धनिया माँ लक्ष्मी का प्रतीक होता है। ऐसे में दोस्तों, इस शुक्रवार आप केवल सुबह उठते ही ब्रह्म मुहूर्त में उठे, स्नान करें। स्नान आदि करने के बाद में अपने घर के पूजा स्थल पर जिस भी इष्ट को आप मानते हैं, जो भी आपका देवी देवता है, जिस इष्ट को आप मानते हैं, उनके सामने एक दीपक जलाए। उसके बाद में आप माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए किसी भी कार्य को करने के लिए जाने से पहले आप चार धनिया के दाने लें और अपने मुंह में चबाने लगे, अपने मुंह में चबा कर अपने घर की चौखट को लांगे। दोस्तों, कहा जाता है कि ऐसा करने से तमाम कार्य में लाभ प्राप्त होता है, तमाम कार्य बनते ही जाते हैं, सफलता प्राप्त होती है और जीवन के तमाम जो भी कष्ट होते हैं वे दूर होते हैं, आर्थिक लाभ की प्राप्ति होती है। तो आप इन उपायों को एक बार कर कर देखिएगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।